हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। स्वागत है आपका अपने चैनल cook with ANISHA में। मैं हूं आपकी दोस्त एंड होस्ट अनीशा। तो फ्रेंड्स, आपको और आपके पूरे परिवार को स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। और मैं भी आज Independence Day Special ही recipe लेके आई हूँ जो कि ट्राई कलर में है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये recipe थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरी recipe को अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़रूर से शेयर करें। तो इस recipe के लिए यहाँ पे मैंने एक कप पोहा ले लिया है। तो यहाँ पे मैंने पतला वाला पोहा लिया है। अगर आपके पास मोटा पोहा है तो आप उसका भी यूज कर सकते हैं। तो इसको हमें एक बार अच्छे से कपड़े से पोंछ के लेना है। तो यहाँ पे मैंने इसको पोंछ लिया था। तो अब यहाँ पे जो मैंने ले लिया है ग्राइंडिंग जार और इसमें हम डाल देंगे पोहे को। और पोहे डालने के बाद इसको हमें बिना पानी डाले हुए पाउडर फॉर्म में ही पीस के तैयार करना है। तो बहुत ही ईज़िली ये पीस के तैयार हो जाता है। तो चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ। और ये देखिए, एकदम से ये पीस के तैयार हो चुका है। तो जैसे जो ये है ना, एकदम पाउडर जैसा नहीं होगा, जैसा पतला रवा होता है बिल्कुल उसी तरह से ये तैयार हो जाता है। तो चलिए अब इसको हम निकाल लेते हैं एक बोल में और मैं आपको दिखा भी देती हूँ। ये देखिए, बिल्कुल पतला वाला रवा जो आता है ना, बिल्कुल वैसा ही इसका लुक रहता है। तो अब इसमें हम डाल देंगे एक कप ही सूजी। तो अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो जब आप पोहे पीसते हैं तभी आप उसको भी साथ में डाल दीजिए, तो दोनों अच्छे से पीस के तैयार हो जाएगा। तो अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच चीनी, इसी के साथ स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है मैंने। और अब इसमें हम डाल देंगे दही। तो यहाँ पे आधे कप के बराबर दही डाल देना है। तो दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिए। तो यहाँ पे देखिए चार टेबल स्पून मैंने डाल दिया है दही, जो कि आधे कप के बराबर होता है। तो अब इसको हमें पहले बिना पानी डाले हुए अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लेना है, जिससे कि दही और जो हमने इसमें चीनी नमक डाला है ना, सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए और हमें पानी का भी अंदाज़ा इससे हो जाता है और गुठलियाँ भी जल्दी नहीं पड़ती है। तो इसलिए ज़रूरी है कि एक बार इसी तरह से आप इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो यहाँ पे मैंने देखिए अच्छे से इसको कर लिया है मिक्स। अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो पहले एक कप पानी डालते हैं और पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इसमें पोहा है, पोहा बहुत ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब कर लेता है। तो यहाँ पे मैंने दूसरा कप पानी भी डाल दिया है, जो कि थोड़ा सा कम था, क्योंकि एक बार में हम ज़्यादा डाल देंगे और अगर ज़्यादा गीला हो जाएगा तो फिर बाद में दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए कम कम करके ही पानी डालते जाइए। तो ये देखिए इस तरह से हमें इसको अच्छे से मिक्स करना है। तो जितना हमने कम पानी लिया था ना दूसरे कप में, उतना मैंने फिर से इसमें ऐड कर दिया, यानी कि टोटल दो कप यहाँ पे मैंने अभी पानी डाल दिया है और इसको अच्छे से देखिए इस तरह से मिक्स कर दिया है। और मिक्स करने के बाद इसको हम ढक के छोड़ देंगे 10 से 15 मिनट के लिए, जिससे कि सूजी और पोहा जो है वो अच्छे से फूल जाए। अगर आप तुरंत बनाना चाहते हैं तो इसमें इसी स्टेज पे जो है आधी चम्मच के बराबर बेकिंग सोडा यानी कि मीठा सोडा जो होता है वो डाल दीजिए और तुरंत बना लीजिए। तो ये देखिए पंद्रह मिनट के बाद मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए अच्छे से इसने पानी को एब्जॉर्ब कर लिया है, थोड़ा सा भी इसमें पानी नहीं है। पोहा बहुत जल्दी और बहुत ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब कर लेता है। तो अब इसमें एक कप मैं और पानी डाल रही हूँ, तो थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, एक बार में नहीं डालेंगे। तो अभी मैंने आधा ही डाला है और इसको इस तरह से मिक्स कर लेंगे। इसी तरह से यहाँ पे मैंने पूरा पानी डाल दिया है और इसको मिक्स कर लेना है। तो इस तरह से छोटी छोटी चीज़ों की जो है हमें ध्यान रखनी होती है, जिससे कि परफेक्ट हमारा recipe बनके तैयार होता है। अगर आप एक बार में ही ज़्यादा पानी डाल देंगे और गीला हो जाएगा तो फिर दिक्कत हो जाती है, या फिर उसमें लम्स भी बंध जाते हैं। तो इसलिए थोड़ा थोड़ा करके और इसको हमें एक से डेढ़ मिनट के लिए अच्छे से फेंट लेना है, जिससे कि ये एकदम फ्लफी सा तैयार हो जाता है। तो ये देखिए अब इसको हमें तीन भाग में बांट लेना है। तो यहाँ पे मैं दो कटोरी में अलग से निकाल लेती हूँ और एक हम बॉल में ही छोड़ देंगे। तो एक में मैंने डाल दिया यहाँ पे ऑरेंज फूड कलर और इसको हम मिक्स कर लेंगे। अगर आप फूड कलर नहीं डालना चाहते हैं तो आप गाजर जो होता है ऑरेंज वाला उसको पीस के उसका रस भी डाल सकते हैं, तो इससे भी इसका कलर बहुत अच्छा आ जाता है। और ये देखिए अच्छे से हमारा ऑरेंज कलर तैयार हो चुका है। अब दूसरे में हम डाल देंगे ग्रीन फूड कलर और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह हमारा तीनों कलर तैयार हो चुका है। अब हम तीनों में डाल देंगे one fourth one fourth tea spoon करके इनो। तो यहाँ पे मैं इनो डाल रही हूँ, तो ज़्यादा नहीं डालना है और इनो तभी डालें जब आप जो है इसको बनाने के लिए जा रहे हों, पहले से इनो डाल के बिल्कुल ना रखें। और अब इसको हल्के हाथों से हमें मिक्स कर लेना है, जिससे कि इसका जो एक्स्ट्रा बबल है वो ख़त्म ना हो। अब यहाँ पे मैंने इडली स्टैंड को ग्रीस कर लिया है ऑयल से। अब इस तरह से पहले हम इसमें डाल देंगे ग्रीन कलर का बैटर जो हमने तैयार करके रखा था, तो अच्छे से यहाँ पे मैंने डाल दिया है। अब इसके साइड से मैं डाल दूँगी यहाँ पे ऑरेंज कलर का जो हमने बैटर बना के तैयार किया हुआ था, उसको भी इस तरह से डाल देना है और अच्छे से साइड से हमें इसको जो है हटाते हुए डालना है। और अब इसके ऊपर यहाँ पे इस तरह से हम डाल देंगे इसमें वाइट कलर, ये देखिए। और बनने के बाद यकीन मानिए इतना सुंदर लगता है ये देखने में ट्राई कलर का। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने सभी को भर लिया है और इसको ओवन में मैं बनाऊंगी, तो ओवन में इसको चार मिनट के लिए मैं स्टीम कर लूँगी। तो चार मिनट में ये परफेक्टली स्टीम हो जाता है। तो चलिए अब मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए एकदम कितना फूला फूला जालीदार हमारा इडली बनके तैयार हुआ है। तो जब तक ये ठंडा होता है हम दूसरे बैच का भी बना के सेम इसी तरह से तैयार कर लेंगे।
और अगर आप इसको गैस पे बना रहे हैं तो इडली स्टैंड में डाल के या छोटे-छोटे कटोरी में डाल के सात से दस मिनट के लिए आप इसको स्टीम कर लीजिए। बहुत ही आसानी से बनके तैयार हो जाता है। ओवन में थोड़ा जल्दी बन जाता है, इसलिए मैं ओवन में ही बनाती हूँ। तो ये देखिए दूसरे बैच का भी मैंने यहाँ पे तैयार कर लिया है। तो इसी तरह से जितना भी बैटर है सबको बना के हम रेडी कर लेंगे। और ये देखिए सभी जो बन के ना बहुत ही स्पॉन्जी और टेस्ट तो पूछिए मत, बहुत ही अच्छा आया था। तो ये देखिए सभी इडली बन के हमारे तैयार हो गए हैं। तो थोड़े से मैंने छोटे-छोटे इडली बनाए थे जो कि मेरी बेटी को बहुत पसंद आता है। तो फ्रेंड्स आपको ये recipe कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नए recipe के साथ किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए thank you for watching my video. जय माता दी, जय हिंद, जय भारत।